और शादी तक कुछ ऐसे इश्यूज हो गए कि शादी टूट गई। उस रोज़ आपकी यॉट पे भी इस बात पे डिस्कशन हुई थी और आपकी मॉम को लगा था कि शायद वो लड़का ही मुझे छोड़ के चला गया हो, क्योंकि मेरे बाबा उसके परिवार की मांगे नहीं पूरी कर पाए होंगे।
फिर उसके बाद क्या हुआ? I mean, मेरी मॉम ने क्या कहा ये नहीं जानना चाहता, तुम्हारे मुंह से सुनना चाहता हूं कि एक्चुअली में क्या हुआ।
It's a long story. कुछ 3 साल पहले एक लड़के से मेरा रिश्ता तय हुआ था और शादी के आसपास उसने मुझे बताया कि उसकी नौकरी लग गई है अमेरिका में और वो चाहता था कि मैं उसके साथ वहीं शिफ्ट हो जाऊं। लेकिन तभी मेरे बाबा को बिजनेस में बहुत बड़ा लॉस हो गया। मेरी फैमिली के ऊपर बहुत बड़ा कर्जा आ गया था। ऐसे मैं अपने परिवार को छोड़कर कैसे चली जाती? तो मैंने डिसाइड किया कि मैं यहीं रुककर 2 जॉब्स करके अपने बाबा की मदद करूंगी, अपने परिवार को उस कर्जे से बाहर निकालूंगी। उसे ये बात सही नहीं लगी क्योंकि उसका मानना था कि शादी के बाद तो उसी की फैमिली मेरी फैमिली है, मुझे उनके बारे में सोचना चाहिए। वो चाहता था कि मैं मेरे भाई, मेरी आई, मेरे बाबा सबको भूल जाऊं क्योंकि उसने मुझे एक अंगूठी पहनाई। एक अंगूठी और कुछ गहने पहनाने के बदले मैं अपने परिवार को भूल जाऊं, पूरे परिवार को छोड़कर उसके साथ चली जाऊं, ऐसा हो सकता है क्या? मुझे रिश्ते समझ में आते हैं सर, रिश्तों की सौदेबाजी नहीं।
इसलिए तुमने रिश्ता तोड़ दिया।
शायद वो कभी मेरे दिल से जुड़ा ही नहीं था, क्योंकि अगर जुड़ा होता तो वो मेरे सामने ऐसे चॉइस तो नहीं रखता कि अगर मैं उसे चुनूंगी तो मुझे मेरे परिवार को छोड़ना पड़ेगा और परिवार को चुनूंगी तो उसे छोड़ना पड़ेगा।
इसलिए शादी टूट गई। और मेरी सबसे बड़ी शिकायत यह है कि दुनिया वजह जानती थी, फिर भी सबने मुझे पर इल्ज़ाम लगाया कि मुझे रिश्ते निभाने नहीं आते, कुछ ज़्यादा ही मॉडर्न हूँ मैं। मैंने अपने मायके को ससुराल से ऊपर रखा, इसलिए कभी मेरी शादी ही नहीं होगी वगैरह वगैरह। लेकिन एक लड़की को ना अपनी ज़िंदगी में कई सारे ऐसे मुश्किल फैसले करने पड़ते हैं। आपकी ज़िंदगी तो फिर भी आसान है,
तुम्हें एक्चुअली लगता है कि तुम्हारी प्रॉब्लम मेरी प्रॉब्लम से ज़्यादा बड़ी है?
लगता तो है,
मुझे ना समझ नहीं आता कि लड़कियों को हमेशा ऐसा क्यों लगता है कि उनके इश्यूज लड़कों से ज़्यादा बड़े हैं।
क्योंकि होते हैं,
I don't think so banker. लड़कों के लाइफ में भी इश्यूज होते हैं एंड काफ़ी सीरियस इश्यूज होते हैं। जैसे कि एक माँ की डिमांड कि उसके बेटे की शादी एक ऐसी लड़की से हो जिसे एक्चुअली में लगता है कि वो एक टाइम पे दो कोर्स कर सकती है, बैंकर का और नर्स का। I mean seriously, banking and nursing दोनों साथ में। मुझे ना वो लड़की समझ ही नहीं आती यार। How can she be so stupid? And फिर उसको ऐसा भी लगता है कि वो एक ऐसा कोर्स करेगी जिससे वो पायलट और एयर होस्टेस दोनों बन जाएगी। I mean heights.
हर किस्म के लोग होते हैं ना sir।
Yeah you are right. कुछ लड़कियां होती हैं जो लड़कों को रुलाती हैं, और फिर कुछ लड़कियां ऐसी होती हैं जो रोते हुए लड़कों को हंसाती हैं,
कैसे मुझे तुम मिल गए, मिल गए।
भले ही कम वक्त के लिए, पर उनका गम कम कर देती है।
और कुछ लड़कों के साथ बात करना बहुत आसान होता है। मैंने इस बारे में कभी किसी से बात ही नहीं की, क्योंकि ये इतनी बड़ी बात हो गई थी, किसी को बताना ही मुश्किल था।
कुछ वक्त के लिए तो लोग Amruta चिटनिस का नाम सुन के ही रिश्ते के लिए मना कर देते थे। लोगों का कहना था कि जो लड़की अपने मायके से इतना अटैच्ड है वो कभी ससुराल की नहीं हो पाएगी।
I am sure मेरी मॉम को भी ऐसी बहू बिल्कुल नहीं चाहिए होगी।
क्या कर सकते हैं,
एनीवे, फिर क्या हुआ?
वक्त था, गुजर गया। वक्त के साथ लोग भूल जाते हैं या फिर उनको कोई नया गॉसिप मिल जाता है खुद को एंटरटेन करने के लिए, और फिर वो हमें अकेला छोड़ देते हैं, है ना?
या करेक्ट। इसलिए लोग मुझे छोड़े उससे पहले मैं ही उन्हें छोड़ देता हूँ। यही वजह है दिल्ली से यहाँ पे आने की। ऑनेस्टली सब कुछ हैंडल नहीं कर पा रहा था मैं। अगर बात मेरी होती ना तो समझ आता, बट लोगों ने मेरी फैमिली को टारगेट करना शुरू कर दिया था। निम्मी के लिए रिश्ते नहीं आ रहे थे, family gatherings, events, meetings, festivals, हर जगह बस एक ही गॉसिप हो रही थी, एक ही बात कि Virat सिंह आहूजा का डिवोर्स। You know, रिश्ता जुड़ना जितनी बड़ी बात होती है ना, उसका टूटना उससे भी बड़ी बात होती है। जब दो लोगों का डिवोर्स होता है ना, तो सिर्फ रिश्ता खत्म नहीं होता बैंकर, रिश्ते के साथ साथ ना वो इंसान भी खत्म हो जाता है। वो पहले जैसा रहता ही नहीं।
और शादी तक कुछ
प्यार किया ही क्यों? पलकों को भिगोने का इतना ही शौक था तो बारिश का वेट कर लेते, साला प्यार क्यों किया?
हम भी तो खुद को ही इल्ज़ाम देने लगते हैं ना, जबकि हमारी कोई गलती नहीं है। ऐसा लगता है कोई एग्ज़ाम दिया हो और हमारे आंसर्स पढ़े बिना ही किसी ने हमें फेल कर दिया।
करेक्ट। एक्चुअली प्रॉब्लम सोसाइटी की है। सोसाइटी ने शादियों को इतनी इंपॉर्टेंस दी हुई है कि उसके टूटने के बाद इंसान को हारा हुआ डिक्लेयर कर देते हैं, लूजर। बट मैं भी मैं हूं, मैं इस टैग को मानता ही नहीं।
मानना भी नहीं चाहिए।
I don't know मुझे बोलना चाहिए या नहीं, क्योंकि मैं सारी बातें तो जानती नहीं, लेकिन इससे भी कुछ अच्छा ही होगा। You never know. उस लड़की का आपकी ज़िंदगी से चले जाना ही आप दोनों के लिए बेहतर हो। मेरी फैमिली में, मेरे घर में जो कुछ भी हुआ, I mean, जब मेरे बाबा ने डिसाइड किया कि वो मेरी आई के साथ नहीं रहना चाहते हैं, तो मुझे भी बहुत गुस्सा आया था कि बाबा ऐसा कैसे कर सकते हैं, मेरी आई को धोखा कैसे दे सकते हैं, उसे इतना रुला कैसे सकते हैं। लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजर रहा है ना, मुझे रियलाइज हो रहा है कि शायद सही हुआ। मेरी आई बहुत गलत रिश्ते को निभा रही थी, एक नाकाम शादी में बंधी हुई थी वो, और उस शादी का टूटना ही मेरी आई के लिए अच्छा होगा। बस कभी कभी किस्मत पे हंसी आती है। जिस बाबा के लिए मैंने अपनी शादी तोड़ दी, उसी बाबा ने अपनी 30 साल की शादी को तोड़ के हम सबको छोड़ दिया।
I'm sorry. I didn't know कि you've gone through all this.
It's okay, बीता हुआ कल है और मुझे आज में रहना पसंद है, अपने आज में, इस पल में।
मैं भी इसी आइडियोलॉजी की वजह से दिल्ली छोड़ के यहाँ पे आ गया। पास्ट में रहने का क्या फायदा? मुझे भी अब आज में ही जीना है, इसी पल में।
ट्रस्ट मी सर, वक्त के साथ सब कुछ ठीक हो ही जाता है।
Yeah.
और आपने वो गाना तो सुना ही होगा, कुछ तो लोग कहेंगे।
लोगों का काम है कहना।
तो कहने दीजिए उन्हें, हमें उनकी बातों में क्यों पड़े रहना, हमें तो अपनों के साथ रहना है ना। कोई एक ऐसा जो हर मुसीबत में हमारे साथ रहे, वही हमारे लिए बना है, हमारे लिए खास है।
कैसे मुझे तुम मिल गए, कैसे मुझे तुम मिल गए, कैसे मुझे तुम मिल गए, कैसे मुझे तुम मिल गए।
Thanks. Cheers.
कैसे मुझे तुम मिल गए, मिल गए।
Cheers. सर, आप चिंता मत कीजिए, आपका Secret मेरे साथ सेफ है।
I know.
Well well well, अब तो ये Secret मुझे पता चल गया है। अब ये कितने दिन सेफ रहेगा कौन जाने।
आई, इस साल भी ना हर साल की तरह हम चिट सिस्टम रखते हैं, इससे ना सबको खेलने का मौका मिलेगा।
ए पागल, लड़का लड़की को सिर्फ सामने बिठा के कुछ नहीं होता, उनके दिल में कुछ कुछ होने के लिए हमें कुछ कुछ करना पड़ेगा। हाँ, एक काम कर, ये जो तू चिट्ठियां बना रही है ना, सेम कलर ले दो
ये।
हाँ, और दोनों पे कुछ निशानी कर सेम, ताकि तीन पैरों वाली रेस में ये दोनों चिट्ठियां उन दोनों के हाथ में मिलेगी, आमू और गौतम।
अरे आई तुसी पैर कितने है, रुकना ऊपर करने।
लो जी, ये लिखा मैंने गौतम
गौतम, निशानी निशानी।
और निशानी निशानी ऊपर से बनाती हूँ ना दाई।
हाँ
ये मैं दोनों के लिए ऐसे हार्ट बना देती हूँ।
हाँ बराबर,
ये दोनों को ये चिट्ठी मिल जाए
हाँ करेक्ट। हाँ, बाजू में रखने का, साइड में।
ऐसे।
हाँ,
आई स्टूडेंट तो मैं ही आपकी बेस्ट हूँ, हैं? अब आप छेती छेती रेडी हो जाओ सरप्राइज के लिए।
तू बेस्ट स्टूडेंट हो ना हो, लेकिन बेस्ट फ्रेंड तो है।
आई आई।
Babita जी, कल से आपने कुछ नहीं खाया, कुछ तो खा लीजिए, तबीयत खराब हो जाएगी, बीपी लो हो जाएगा।
हो जाने दीजिए, लेकिन ना मैं कुछ खाऊंगी और ना ही पीऊंगी। वैसे भी मेरे जीने मरने से किसी को क्या फर्क पड़ता है। मेरे बेटे को मेरी परवाह नहीं है तो मैं अपनी परवाह क्यों करूं?
ऐसी बात नहीं है, आप अच्छी तरह से जानते हैं कि Virat आपसे ही सबसे ज्यादा प्यार करता है, लेकिन ये शादी के जो मामले होते हैं ना, ये थोड़े सेंसिटिव होते हैं, उसकी फीलिंग को समझिए। प्लीज गुस्सा छोड़िए और कुछ खा लीजिए।
Virat,
Mom, please please खा लो मॉम।
तूने मेरी बात सुनी जब मैं तेरी सुनूं? सही कहते हैं लोग, माँ बाप अपने बच्चों को जिंदगी भर एक जैसा प्यार करते हैं, लेकिन वो काम बच्चों का नहीं है। बच्चों का प्यार तो वक्त के साथ बदलते रहता है।
Mom, that's not fair. आप जानती हैं मैं आपसे कितना प्यार करता हूँ। I love you so much and आपकी किसी बात को कभी मना नहीं किया मैंने। आपकी हर बात चुटकियों में मानी है। बट ये जो आप कह रही है ना मॉम, ये फेयर नहीं है ना मेरे लिए, ना ही उस संजना के लिए।
तो ठीक है, मुझे भी कुछ नहीं खाना है, हटा इसे।
ठीक है, आप नहीं खाएंगी तो मैं भी नहीं खाऊंगा, और मैं क्या, इनफैक्ट हम में से कोई नहीं खाएगा, राइट?
हाँ? कोई कुछ नहीं खाएगा? हाँ, कोई नहीं खाएगा, कोई नहीं खाएगा। मुझे तो बिल्कुल भी भूख नहीं लगी है, किसी को भी नहीं लगी है ना?
हाँ ठीक है मॉम, मामी सही कह रही है, हम में से किसी को भूख नहीं लगी, हम कुछ नहीं खाएंगे, है ना नमू?
हाँ, कोई कुछ नहीं खाएगा।
हाँ हाँ, मैं तो दवाई के लिए खा रही थी, लेकिन गोली मारो ना दवाई को, मैं भी नहीं खाऊंगी।
ये लो, अब बेबी भी नहीं खा रही। अरे इनकी तबीयत खराब हो जाएगी, आपसे पहले ये बीमार हो जाएंगी, फिर क्या करेंगे हम?
Stop it. इस तरह आप लोग मुझे ब्लैकमेल कर रहे हो? हाँ?
इमोशनली ब्लैकमेल तो आप कर रही हैं, और आप मुझसे गुस्सा है ना तो खाने पे गुस्सा क्यों निकाल रही हैं? अगर आप खाना नहीं खाएंगी तो मेरी ना हाँ में थोड़ा बदल जाएगी, तो क्या फायदा हुआ ये सब करने का? Come on, please please.
मेरा आउटफिट बहुत अच्छा है Jahan aunty, thank you so much.
Jahan aunty, कितनी प्यारी ड्रेस है,
दिखा।
अरे वाह, क्या लगती है मेरी आमू।
ओए रब्बा बाजी वाह।
Thank you aunty. लेकिन मैं कहाँ पहनूंगी ये?
अरे आज के फंक्शन में और कहाँ? वैसे तो तू हमेशा साड़ी में ही सजी धजी होती है। मतलब साड़ी पहनना कोई बुरी बात नहीं है, और तुझ पे तो साड़ी जचती भी बहुत है, लेकिन कभी कभार ऐसे ड्रेस भी पहन लिया कर अपने वो को खुश करने के लिए, तेरे गौतम को।
प्लीज आंटी, मैं खुद को खुश करने के लिए तैयार होती हूँ, औरों को नहीं।
कभी कभार अपने जीवन साथी के लिए तैयार होने में कोई बुराई नहीं, समझे?
हाँ।
और शादी तू अपने मन से कर रही है ना? हाँ? तेरा चॉइस है ना?
जहान।
हाँ,
ये तूने क्या दिया है मुझे पहनने के लिए? ये ना मैंने पहले ऐसे कभी पहना नहीं है। अरे ये तो अमू की उम्र है सब पहनने के लिए, मेरी नहीं। तो एक काम करना, अलमारी में से ना एक काले रंग की साड़ी है, वो मुझे दे दे, मैं फटाक से बदल के आती हूँ।
अदला बदली नहीं होगी, निकला तू।
नको ना सासूबाई।
बारह।
आजी जोर से डांट तभी सुनेगी, नहीं तो बाहर नहीं आएगी।
हाँ, जोर से डांटू, ऊंची आवाज लगाऊं। Bhavani.
हाँ सासूबाई।
बारह।
आजा आई, आज कोई चॉइस नहीं है तेरे पास। देख सीधा हाई कमांड से ऑर्डर है, आजा ना।
अरे छान दिसती है तू, आज मैं तेरी नजर उतारूंगी।
अरे नहीं अमू,
चुप फुटा। चल चल चल।
तू इसकी नजर बाद में उतार ना, पहले इसका जूड़ा निकाल।
ए नहीं नहीं यार, तेरे कहने पर मैंने ये सब पहन लिया ना, तो ये सब पहन के ना मैं पहली बार जाने वाली हूँ बिल्डिंग वालों के सामने, पता नहीं वो क्या कहेंगे। देख मुझे आना है तो मैं ऐसे ही आऊंगी, वरना नहीं आऊंगी।
मेरे होते हुए मैं देखती हूँ तुझे कौन क्या बोलता है। हाँ, और जाने भी दे, तू ज्यादा बोलेगी तुरंत चालू होता है गंगा जमुना।
सासू भाई
अच्छी लग रही है।
धन्यवाद।
चलो निकलते।
हाँ हर्षु,
चल।
हाँ हाँ आजा आजा।
आओ आई।
आजा।
अमू सुन, तूने उन आहूजाओं से जाके बात की थी ना?
तू चिंता मत कर, मैंने कर ली थी बात।
वो नाराज थे क्या?
नहीं, उनकी अपनी फैमिली की प्रॉब्लम्स हैं, उसी में उलझे हुए थे।
ऐसे किसी को उलझन में देखना अच्छा नहीं लगता ना। भगवान करे उनके यहाँ सब ठीक हो जाए और उसके बाद वो अपने घर पे ही रहे। नहीं आज मकर संक्रांति है ना, अच्छा होगा वो वहां पे ना आए।
मुझे भी ऐसा ही लग रहा है, अब Virat सर हमारे साथ खुशियां मनाने नहीं आएंगे।
अब हम सब लोग खा सकते हैं।
Of course. Murali, Murali mom की मेडिसिन ले आ जल्दी से।
ji,
Thank you Murali.
चलो अच्छा है आप मान गई, अब हम सब खुशी खुशी मकर संक्रांति मनाने जाएंगे।
कोई कहीं नहीं जाएगा। इससे ज्यादा ड्रामा मुझे नहीं चाहिए। मेरे घर से उस सेलिब्रेशन में कोई नहीं जाएगा। सुन लिया सबने?